आप सभी का स्वागत है Modern Class Room के डेली करंट न्यूज़ में। चर्चा का विषय है पृथ्वी का नया Silent Spring. Avian Flu से जंगली पक्षियों की बड़ी संख्या में मौत के बाद वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि पृथ्वी एक नए Silent Spring का अनुभव कर रही है। वैज्ञानिकों ने दावा किया कि पिछले साल बड़ी संख्या में पक्षियों की मौत हुई है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुमान के अनुसार अक्टूबर 2021 से Avian Flu के कारण 50,000 से अधिक पक्षियों की मौत हुई है, जिनमें से ज़्यादातर मौतें अफ्रीका और यूरोप में हुई हैं। आपको बता दें कि शब्द Silent Spring का प्रयोग राहेल कार्सन ने उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित अपनी एक पुस्तक में किया था। इसमें उन्होंने कीटनाशकों के बारे में बताया था, विशेष रूप से डीडीटी के बारे में, जो पक्षियों को मौत के लिए जिम्मेदार होता है। दरअसल डीडीटी के कारण अंडे के छिलके इतने पतले हो जाते हैं कि अंडा परिपक्व होने से पहले ही फूट जाता है और हजारों पक्षियों की मौत हो जाती है। यूरोपीय खाद्य सुरक्षा प्राधिकरण के अनुसार यूरोप के सैंतीस देशों में पक्षियों की सड़सठ प्रजातियों में लगभग 3500 वायरस संक्रमण पाए गए हैं। यूरोप में ब्रिटेन, जर्मनी, फ्रांस और नीदरलैंड में सबसे ज़्यादा पक्षियों की मौत हुई है, जबकि अमेरिका में Avian Flu का पहला मामला जनवरी की शुरुआत में सामने आया था। तब से Avian Flu के 3700 संक्रमण देखे गए हैं। भारत में भी Avian Flu की पुष्टि सबसे पहले पिछले महीने केरल में ही हरिपद नगरपालिका के वथनम में बतखों में की गई थी। बाद में 4 नवंबर को केरल के ही चेरुथाना में प्रकोप का पता चला और तब लगभग 20,471 पोल्ट्री पक्षियों को मारा गया था। यह वायरस पक्षियों की आंतों या श्वसन तंत्र पर हमला करता है और उन्हें बीमार कर देता है तथा एक पक्षी से दूसरे में फैलता है। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले करंट न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।